उठो चराग उठाओ कि आपताब चलाएं सरा कदम तो उठाओ कि एक नाँ बनाएं उतारो पाउं से मेहंदी कि ये पाउं जलते हूं उतर के रहपे देखो कि ये पाउं चलते हूं क्यों कि जीना इसी का नाम है क्यों कि जीना इसी का नाम है क्यों कि जीना इसी का नाम है दीदी ये नहीं हो रहा मुझे नहीं हो रहा अम्मा मैं चा रही हूं अरे उसके बस्ते में किताबे तो ठीक से लगा दे बिटाया अम्मा मुझे देरी हो रही है तो उसे छोड़ कर जाएगी स्कूल के या मुझे नहीं जाना इसके साथ और बात भी नहीं करनी इससे हाँ तो मुझे भी तुछ से बात नहीं करनी अरे अभी तुम लोगों पे जगणा क्या शुरू हो गया अम्मा मैं चा रही हूं अरे सुनता बिटिया चुटकी तीरत पी ठीक नहीं है क्या नहीं है तो अच्छा मत जा स्कूल आज पर नकरे तो मत दिखा जा काट पर लेट आराम कर ले चल्ट चुटकी श्कूल जाना है ना मैं स्कूल जाओंगी और अके लिए जाओंगी मैं कोई बच्ची नहीं हूँ ओहो जोज यह मैं आयकर पर हबारत दिमाज मत खराब कर चुटकी मैं चलो तुमारे साँ नहीं मैं खुछ चली जाओंगी जाने दे उसे बहू परिशान मत हो नहीं अम्मा मैं छोड़ा आती हो से स्कूल तक अभी स्कूल के लिए एक जी स्कूल के लिए एक चेक बना देना पचास जार का स्कूल के नाम पे एक लाख रुपे का चेक अभी देकर आ रहा हूं सर्पन जी को हाँ मैं जानता हूं पचास जार का चेक और तो बना दो प्रोफेसर साहिब आप लोग इसी रब्तार से उस टुचे से स्कूल पर पैसा लुटाते रहना तो मुझे तो लगता है कि एक दिन हमारे हाथ पर भीग काकटोर आएगा समस्या तुन्हारी ये हमंगत कि तुम पेट और काटोरे से ज़्यादा कुछ सोच भी नहीं पाते स्कूल को कितने रखन दी है माया ने एक लाक शिकारी जब शेर का शिकार करता है तो दाने नहीं डालता खूटे से बकरे को बांता है बेगम पर इकका नहीं बाश्चा फेकना पड़ता है झालता है झालता है तुम कहा जा रही हूँ? तुम कहा जा रही हो? वो में चुटकी को उप स्कूल चोने जा रही थी तुम्हें मैंने कहीं देखा है पहले मुझे? यहाँ हो सकता है अभी जरह मैं थोड़ा जल्दी में हूँ आप लोग उसे आकर मिलती हो अरे कला तुम तो हमेशा जल्दी में रहती हो कभी हम लोगों के लिए भी वक्त निकाल लिया करो कौन सी गॉंसे हो तो आपको चलना है तो चलो वन्हा केदो नहीं चलना मुझे देर हो रही है हाँ बस चल रहे है बेटा हमें जरा देर हो रही है अभी मैं चलती हूँ फिर कभी मिलूंगी तो बताऊंगी यह क्या बताएगी इसका सारा कच्चा चिठा मालू में मुझे अच्छा और क्या क्या मालू में तुम्हें अरे बड़ी अजीब कहानी है इस ओरत की सती सावितरी बने गुमती है इसके तो अरे सुमर और बताना और क्या बताया उस निकला के बारे में अरे मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ लेकिन वो कह रही थी के अरे मैं तो पहले ही समझ गई थी कि डाल में कुछ काला है अरे मुझे तो कलारानी की पुरी डाली काली नजर आती है च्यो भई आज ही मीटिंग यही हो जाएगी या फिर अब तुम लोग आंगनवाडी भी चलोगी बस मीटिंग ही समझ लो लेकिन खबर थोड़ी धमाके वाली है अच्या तो फेर हमें भे पता चले कि बात क्या है अच्या मैं चलती हूँ अरे भवी आज आंगनवाडी नहीं आओगी क्या अरे आती हूना वो वो दिमाग से निकल गया कडाही चूले पर छूट गई उतार आओ नहीं तो जल कर कोईला हो जाएगी हाँ तो सुमन तुमने बताया नहीं मुझे क्या बात हो रही थी अरे कुछ नहीं बैंजी वो कला है न उसके बारे में कुछ खबर हाथ लगी है धमाकेदार खबर धर्मकरम से बड़ा कोई काम नहीं है भूँ अरे माजी आ कर ले कर ले पूजा पूरी कर ले बस हो गई आप बहू परवीन कैसा है अब अच्छे है माजी अब तो थोड़ा चलने फिरने भी लगे है लेकिन इलाज अभी भी चल रहा है डॉक्टर्स का कहना है कि वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे लेकिन थोड़ा सा वक्त लगेगा माजी मुझे थोड़ा सा काम है बहू तजसे एक बात करनी है जरूरी जी कहिए तू देख रही है न किस तरह वो कलका चोकरा अभी और वो बुठा परफैसर तौलत लुटा रहे कुछ खबर है तुझे इसमें मैं क्या कर सकती हूँ अरे तुमारी जैदात है कोई तुमारी नाग के नीचे ऐसे परभात करे और तू कह रही है कि तू क्या कर सकती है अरे तुझे ही कुछ करना है मा जी हमें कोई शिकायत नहीं और वैसे भी इस बड़े घर में हमें किसी चीज की कोई कमी नहीं कबूतर की तरह आंक मुंद लेने से मुंडेर पर बैठा की उड़ नहीं जाता जिस तरह लाक लाक रुपए खेरात में बाटे जा रहे हैं इसके बाद तुमारे ही खेरात मांगने की दिन आने वाले हैं लाक लाक रुपए पड़ी भोली है मेरी बहु आरी थीक एक लाक का चंदा दिया स्कूल को इस अभी और निखटू प्रफेसर ने बहु मेरी बात का बुरा मत मानना अब तुमारा पती तो अपाईज है अब उसमें चारे को तो किसी चीज की सुद्बो दी नी पर सच तो ये है कि ये सारी जैदाद है उसकी और मेरी जिस तरह रुपए लोटाई जा रहे हैं एक दिन बड़े घर के खजाने खाली हो जाएंगे फिर तुम परवीन और तुमारा बच्चा क्या करोगे कुछ सोचा है ये लुटेरे ये लुटेरे तो लोटकर निकल जाएंगे फिर तुम और तुमारा परिवार इस बड़े घर के खंडर में भूतों की तरह भूके पेट मंडराओगे या या किसी सहर में भीक मांगते नजर आओगे सोचो कुछ सोचा है